हर खबर पर है हमारी पहली नजर उत्राखंड की बुलंद आवाज आप देख रहे हैं न्यूस पोटल उत्राखंड भारत के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी को गुरुवार को हुई प्रस्तावित रैली को लेकर विपक्ष भाजपा पर कटाक्ष कर रहा है इसी के चलते कॉंग्रेस के वरिष नेता सुमित रिदेश ने प्रधान मंत्री की रैली को निराशा जनक बताया उन्होंने कहा कि जिस परकार से प्रधान मंत्री ने हल दुआनी के लिए 2000 करोड की गोश्ना की है वहाँ पैसा किसी गरीबों के काम में लगाते तो शायद किसी का भला होंगा और जिस प्रकार से 17,000 करोड की योजनाओं का सिलान्यात और लोकारपन प्रधान मंत्री के द्वारब किया गया, वह कब तक पूरा होगा यह देखने का विशय है। प्रधान मंत्री पूरे भारत के नेता है, वह किसी व्यक्ति विशयश के नहीं। जबकि भारत के प्रधान मंत्री का दोरा था, मैं सरकारी था ठीक है, उनकी योजनाओं का सिलान्यास और लोकारपन करना था, लेकिन भाजपा के लोगों ने इसे भाजपा की रैली बना दिया। जबकि प्रोडोकॉल कहता है, सभी विख्षी नेताओं को भी प्रधान मंत्री की रैली के लिए आमंत्रित करना चाहिए था, लेकिन भाजपा के लोगों ने ऐसा नहीं किया, इससे साफ होता है कि यह जो प्रधान मंत्री की रैली थी, केवल भाजपा की रैली थी, और 2022 के चुनाओं को लेकर प्रधान मंत्री के द्वारा संबोधन कराना था, यह कोई सरकारी रैली नहीं थी, जबकि पैसा सरकारी लगा है, क्योंकि प्रधान मंत्री के आने से पहले रातो रात हलवानी की सड़कों की हलट ठीक कर दी गई, करोडो रुपे के गमले सड़कों पर लगाए गई, सड़कों की मरमत की गई, लेकिन इससे पूर किसी भी PWD कर्मचारी या नगर निगम के कर्मचारियों को हलदवानी शहर की कोई दशा नहीं दिखी, केवल सरकार के पैसों का गुरुपयों भाजपा के द्वारा किया जा रहा है, तो इसलिए ये जो 2000 करोड थे, अगर ये जो COVID में जो लोग मरे, अथवा जिनके धंदे पैदल हुए, उनके सहीयों की साहता के लिए उस समय खर्च कर दिये गए होते, तो कहां से कहां अच स्थिती होती लोगों की, तो मिर को ये लगता है कि जाते जाते गोशना एक वो द जजार है कि कॉंग्रेस जो वास्तविक बाते करती है और कारे जमीन पर करती है, कॉंग्रेस की सरकार बनाने का लोगों ने मन बना लिया सब भारत के प्रधान मंत्री थे, जहां तक देखा जाते है, क्यों गोशना लोगार पड़कर में आयते हैं, कि अब भाजपा की रेली थी, सरकारी रेली तो कहीं से कहीं तक थी नहीं है अब देखिए मेरे को आश्चरे ये हुआ कि मामहें गवर्णर साब भी मौजूद थे और प्रोटोकॉल ठीक है, प्रधान मंत्री जी का था ही, सरकारी कारक्रम था, तो क्या केते हैं निमंत्रन विपक्ष के नेताओं को भी मिलना चीए था, प्रधान मंत्री जी से सब को म समस्या हैं, उनके आने पे 10 करोड रुपे की PWD ने राजपुरा से लेके MB Inter College तक की रोड पे खर्च कर दिया, लेकिन उसके लावा जो सडकों की गती है इस शहर में, उस पे कोई विचार नहीं हुआ, उस पे कोई बात नहीं कई गई, तो ये जो घोशना वाला विकास है, उससे बेहतर कॉंगरिस का जमीनी विकास है, हमारा track record कोई बी देख ले, कॉंगरिस तो जमीन पर विकास करा है, इसके हमारे पास अनेको उधारण है, सैकडों उधारण है, और जनता उनको याद करतो है, आगे कॉंगरिस की सरकार बनाने का मन बना चुकी है